हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं एक मकान की छट पर जा गिरा हादसे में युवक का पैर कट गया और उसकी मौके पर ही मौत हो गई युवक पाली जले का रहने वाला था और वो यहां राजिस्थान पुलिस को अंस्टिपल भरती पर इक्षना देने आया था पुलिस के अनुसार हादसा अल सुबास सोडाला इलाके में एलिवेटेड रोट पर हुआ यहां एक युवकती तेज फीट में ओडी कार को दोडा रही थी उसकी साथ एक और युवती थी इसी दोरान चालक युवती कार पर संतुलन खो बैठे और उसने राज चलते युवक को अपनी चपेट में ले लिया कार ने युवक को इतनी तेज टकर मारी कि वो करीब सौ फीट तक हवा में उचल गया बाद में एलिवेटेड रोट की दिवार पर से उसके पास तित एक मकान की छट पर जा गिरा हादसे में युवक का एक पैर कट गया और मौके पर ही उसकी मौत हो गई हादसे के बाद कार एलिवेटेड रोट की दिवार से रगटती हुई काफी दूर गई जिससे उसका एक तरफ का पूरा हिस्सात खत्म हो गया हादसे के दौरान कार के एर बैक खुल गए जिससे युवतियों को कोई नुकसान नहीं हुआ हादसे के बाद मौके पर एकत्रित हुए लोगों ने कार सवार युवतियों को पकड़ लिया सूचना पर मौके पर मौची पुलिस ने उनको हिरासत में ले लिया है प्रारम्मिक जाज में सामने आया है कि हादसे का शिकार हुआ युवक पाली चले का रहने माला था उनकी शनाक्त मादा नाम के रूप में हुई है वो जैपुर में पुलिस कॉंस्टिपल भरती परिक्षा में शामिल होने के लिए आया था लेकिन परिक्षा देने से पहले ही वो तेज रफ्तार के कहर का शिकार हो गया पुलिस मामने की जाच में जुटी हुई है जाग रूप टिपी के लिए जैपुर से खास रपॉर्ट